ओम स्यांते आत्मा बनकर बैठें अपने मस्तक सिंगासन पर योगी इस धरा पर चलते फिरते लाइट हाउस हैं जिसे लाइट हाउस का प्रकास चहूं और फैलता रहता है वैसे ही योग युकत आत्माओ का प्रकास इस वसुन्धरा पर चहूं और दसो दिशाओं में फैलता रहता है बाबा ने हम सभी महान आत्माओ को योगी बनाया है कितना बड़ा भाग्य है कि स्वयम योगेश्वर स्वयम परम आत्मा ने राजयोग सिखा कर हमें योग बल प्रदान किया है हम सच्चे दिल से योगी बने योग का सुख इस अंचार में सबसे अधिक है क्योंकि योग माना स्वयम भगवान के साथ रहना तो याद रखेंगे बाबा के महावाक्य बच्चे तुम दो युग तक देवताओं के साथ रहे तुमने दो युग मनुष्यों के साथ रहकर भी देख लिया अब थोड़ा सा समय भगवान के साथ रहकर देखो संकल्प को करेंगे तो बाबा के साथ रहने का बहुत अच्छा उमंगमन में रहेगा और हम अनेक बातों से मुक्त होकर परमात्म मस्ती में मस्त रहेगे सोचें भगवान के साथ रहना कितना बड़ी सुख है कितनी बड़ी बात तो क्योन हम और सब तरफ से बुद्धी को हटा दें और के वल बावा के प्यार में मगन हो जाएं ऐसा मौका दोबारा नहीं मिलेगा हमारे पास ही तो वो स्रेश्ट बुद्धी है कि हम बावा की साथ निरंतर रह सकते हैं हमारे पास ही तो वो सद्विवेक है, वो सरल ज्ञान है, जिससे हम निरंतर योग युक्त रह सकते हैं, तो यदि हम नहीं रहेंगे, तो भला कौन योग अभ्यास करेगा, इस योग बल्च से संसार बदलता है, इस योग बल्च से हम अपना दैवी स्वराज इस्थापित करत हैं, इस योग बल्च से सारा वायु मंडल बदल जाता है, देवकुल की आत्माएं पुने जागरित हो जाती हैं, धरती चान, तारे, आका, सावा सब बदल जाती है, तो क्या हम इतना सुन्दर कारिय नहीं करेंगे, हमें इस बात को बहुत महत्त देना चाहिए, कि योग य युक्त जीवन इतना महत्त पूर्ण जीवन है, हम सोच लें, अपने जीवन में हम किसे महत्त दे रहे हैं, व्यार्थ की बातों को, व्यार्थ की उल्जनों को, व्यार्थ के कारियों को, या योग युक्त जीवन को, तो आईए, हम स्रेष्ट योगी बनने का सुन्दर संक जो योगी हैं वही भगवान को सर्वाधिक प्रिये हैं। में विशु परिवर्तन के महनकारिये में सबसे बड़ा योगदान देंगी। तो आईए हम सभी चलते फिरते लाइट हाउस बनें। हम माइट हाउस बन जाएं। कमजोर आत्माओं को शक्तियों का दान दें। आज सारा दिन। यही प्रेक्टिसम करते रहेंगे। मैं चलता फिरता लाइट हाउस माइट हाउस हूँ। मेरे अंग-अंग से रंग विरंगी किरने फैल रही हैं। सारा संसार इन पवित्र वाइब्रेशन से निहाल हो रहा है। सारे संसार का अंधकार दूर होता जा रहा है। और उपर से बाबा की शक्तियों की किरने बाबा की प्रकास की किरने मुझ में समा रही हैं। तो उपर से मुझ में समा रही हैं और नीचे मुझ से चारो और फैल रही हैं। यह सुन्दर अभ्यास आज सारा दिन करते रहेंगे। ओम स्यात्य।